ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना YouTube Channel पर। आज मैं आपको हरियाली तीज का महा उपाय बता रहा हूँ। चौमुखी दीपक का यह उपाय आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करेगा। हरियाली तीज के दिन आठ राशियां बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। हरियाली तीज का विशेष महत्व है। यह भगवान शिव और माता पार्वती का दिन है। माता पार्वती ने कठोर तपस्या की थी। भगवान शिव ने इसी दिन उन्हें वरदान दिया था। यह पर्व सुहागन महिलाओं का पर्व है। इस दिन सुहागन महिला भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा करती हैं और व्रत रखती हैं। यह व्रत निर्जल रखा जाता है। इस दिन भगवान शिव प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। सुहागन महिलाओं को अटल सौभाग्य की प्राप्ति व पुत्र संतान प्राप्ति का सुख प्राप्त होता है, आशीर्वाद मिलता है। वही कुंवारी कन्याओं को सुंदर वर प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है। हरियाली तीज के दिन हरियाली का विशेष महत्व है, यानी चारों तरफ हरियाली होती है और इस दिन हरी चूड़ियां पहननी चाहिए, हरे वस्त्र पहनने चाहिए, हाथों में मेहंदी लगानी चाहिए। भगवान को भी हरी पत्तियां भांग की अर्पण करनी चाहिए। भगवान को बेलपत्र अर्पण करनी चाहिए। बेलपत्र पर ओम नमः शिवाय लिखते हुए भगवान को अर्पण करें। साथ ही माता पार्वती को श्रृंगार अर्पण करें और चुनरी अर्पण करें। भगवान शिव को धतूरे के पत्ते, पुष्प और फल अर्पण करना चाहिए। ऐसा करने से भगवान पुत्र प्राप्ति का और अटल सौभाग्य का आशीर्वाद देते हैं। स्वयं भगवान शिव ने अपने मुख से कहा है कि आज के दिन जो भी सुहागिन महिलाएं व्रत करेंगी, पूजा करेंगी, उनके हर प्रकार के मनोरथ सिद्ध होंगे। इस दिन ग्यारह बेलपत्र और एक चौमुखी दीपक का शाम के समय आपको उपाय करना है। शाम के समय भगवान शिव का अभिषेक करें गंगा जल से, भस्मी अर्पण करें। उसके बाद में ग्यारह बेलपत्र भगवान शिव को अर्पण करें, ग्यारह पुष्पों के साथ में ग्यारह बेलपत्र और ग्यारह पुष्प भगवान शिव को अर्पण करते समय ओम नमः शिवाय, शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव आदि मंत्रों का उच्चारण करना चाहिए। वही महिलाओं को सिंदूर माता पार्वती को अर्पण करना चाहिए। माता पार्वती को सिंदूर अर्पण करें। भगवान शिव को थोड़े से अक्षत चावल भी अर्पण करें। माता पार्वती से प्रार्थना करें कि वह उनके पति की सदा रक्षा करें। इस सिंदूर को महिलाओं को अपनी मांग में भरना चाहिए। इस दिन भगवान के सामने चौमुखी दीपक, गाय के घी का चौमुखी दीपक बना करके भगवान शिव के सामने जलाना चाहिए। अपनी मनोकामना बोलनी चाहिए। इससे आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। माता पार्वती और भगवान शिव के बीच में शिवलिंग से थोड़ा सा दूर आपको दीपक जलाना है। mesh Rashi, vrashabh rashi, Mithun Rashi, kark rashi, कन्या राशि, तुला राशि, मकर, कुंभ, मीन राशि, ये राशियां हैं जो इस दिन सबसे ज्यादा लकी रहने वाली हैं। सभी राशि वाले अपनी इच्छा बोल करके यह उपाय जरूर करें, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। किसी के शरीर में कोई परेशानी रहती है तो आप पंचमुखी, चौदह मुखी रुद्राक्ष शिवलिंग पर चढ़ा करके उसे धारण करें, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।